आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel mom dad and baby में और आज हम लोग बात करने वाले हैं जून में लगेंगे दो ग्रहण, जानिए पूरे साल में कब और कौन सा ग्रहण लगने वाला है। तो इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी क्योंकि ग्रहण लगने वाला है और इससे पहले आपको जानकारी मिलनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप garbhavati हैं तो आपका यह जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि पूरे साल में 2020 में कौन-कौन से दिन ग्रहण लगने वाले हैं और उसके हिसाब से आप सावधान हो जाएं। तो बात करते हैं, इस साल छह ग्रहण पड़े हैं, जिनमें पहला ग्रहण 10 जनवरी को लग चुका है जो chandra grahan था। अब अगला ग्रहण 5 जून को लगेगा, ये भी chandra grahan होगा। खास बात यह है कि जून में ही surya grahan भी लगने जा रहा है। ग्रहण एक खगोलीय घटनाक्रम है। जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आती है तब chandra grahan लगता है। इसी तरह जब सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आता है तब surya grahan लगता है। जानिए इस साल कितने ग्रहण पड़ने वाले हैं। 5 जून को chandra grahan, ये साल का दूसरा chandra grahan होगा जो 5 जून को मध्य रात्रि को ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट से शुरू होगा और 6 जून को दो बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। ये chandra grahan भारत, यूरोप, अफ्रीका, एशिया और ऑस्ट्रेलिया में दिखाई देगा। अगला 21 जून को लगेगा surya grahan. जून में ही surya grahan भी लगेगा। ये 21 जून की सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट से शुरू होकर दोपहर तीन बजकर तीन मिनट तक रहेगा। इस ग्रहण को भारत, दक्षिण पूर्व यूरोप और एशिया में देखा जाएगा। अगला है 5 जुलाई को chandra grahan. ये भारत में दिखाई नहीं देगा। ये ग्रहण सुबह आठ बजकर सैंतीस मिनट के आसपास से शुरू होगा और ग्यारह बजकर बाईस मिनट तक रहेगा। इस ग्रहण को अमेरिका, दक्षिण पूर्व यूरोप और अफ्रीका में देखा जा सकेगा। अगला है 30 नवंबर को chandra grahan. यह ग्रहण दोपहर एक बजकर दो मिनट से शुरू होगा और शाम पाँच बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। इस ग्रहण को भारत, अमेरिका, प्रशांत महासागर, एशिया और ऑस्ट्रेलिया में देखा जाएगा। 14 दिसंबर को surya grahan. ये ग्रहण शाम सात बजकर तीन मिनट से शुरू होगा और तीन बजकर बारह मिनट तक रहेगा। surya grahan भारत में नहीं दिखेगा। इसको प्रशांत महासागर, दक्षिण अमेरिका और अंटार्कटिका में देखा जा सकेगा। अब बात करते हैं इनकी मान्यताओं के बारे में। हमारे समाज में सूर्य और chandra grahan से जुड़ी कुछ मान्यताएं हैं। इस दौरान केवल और केवल पूजन और ध्यान करने की अनुमति होती है। लोग अपने घरों में पैक हो जाते हैं और ग्रहण के अशुभ प्रभावों से बचने का प्रयास करते हैं। ग्रहण के दौरान खाने की मनाही होती है। माना जाता है कि खाद्य वस्तुएं ग्रहण की वजह से अपवित्र हो जाती है। खासतौर पर अन्न के विषय में ऐसी मान्यताएं हैं। प्रेग्नेंट महिला को ग्रहण के वक्त भूख लगे तो वे फलाहार कर सकती है।
गर्भवती महिला को थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। वैसे तो सभी को सावधानी रखनी चाहिए, जैसे खाली आंखों से सूर्य ग्रहण को ना देखें। ऐसा करने से वायुमंडल में मौजूद हानिकारक रेज आंखों की सेहत खराब कर सकती है। आंखों की रोशनी पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। कहा जाता है कि इस दौरान गर्भवती महिलाओं को खास सुरक्षा का ध्यान रखना चाहिए ताकि मां के साथ ही होने वाला बच्चा भी ग्रहण के अशुभ प्रभावों से बच सके। आपको इस समय आराम करना चाहिए। यदि आपके घर में कोई प्रेग्नेंट महिला है तो ग्रहण के दौरान उन्हें बाहर न निकलने दें। सूर्य ग्रहण के दौरान सोने की मनाही होती है, लेकिन गर्भवती महिलाओं को इसमें छूट दी गई है। लेकिन आप पूरा प्रयास करें कि ग्रहण के दौरान सोए नहीं, बल्कि अपने आराध्य का ध्यान करें और हो सके तो अपना मनपसंद काम करें। ग्रहण देखने से बचें। गर्भवती महिलाओं को ग्रहण नहीं देखना चाहिए। माना जाता है कि इससे महिलाओं के लीवर, स्किन और आंखों को बहुत अधिक हानि होती है। साथ ही गर्भ में पल रहे बच्चे को भी त्वचा से जुड़ी किसी भी तरह की समस्या हो सकती है। यदि संभव हो तो ग्रहण के बाद गर्भवती महिला को स्नान कर लेना चाहिए। ऐसा करके आप भगवान का ध्यान कर सकते हैं, ईश्वर का ध्यान कर सकते हैं और कुछ एनर्जेटिक चीज़ खा सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सबका एक सब्सक्राइब हमारा तहे दिल से शुक्रिया। मैं हर एक कमेंट को पढ़ती हूँ। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। मैं आपके हर सवाल का जवाब देने के लिए तैयार हूँ। तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और कमेंट भी कर दें। आप।